नमस्कार दोस्तों, मैं सनी शर्मा फिर से हाजिर अपने चैनल SUNNY NATH पर स्वागत करता हूँ सभी भावना। आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक नई जानकारी के साथ। गुरु गोरखनाथ जी का चिमटा कैसे गाढ़े धोने में, चिमटा सिद्धि विधि एवं चिमटे की शक्ति क्या, प्रचंड चिमटा आप कैसे कर सकते हो। और सबसे पहले निवेदन रहेगा कि अगर फर्स्ट टाइम आप विजिटर हो मेरे चैनल पर, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो, तो आप पहले चैनल को अच्छे से देख लेना, जांच पड़ताल कर लेना, फिर उसके बाद आपको लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन पर जरूर क्लिक करना। तीन मेरे और चैनल है, गुरु गोरखनाथ भी मेरा ही चैनल है, शिव गोरक्ष भी मेरा ही चैनल है, नौ नौ चौरासी सिद्ध भी मेरा ही चैनल है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ऑलरेडी उनके नाम एवं जो बाकी की डिटेल है वो डाली है। तंत्र मंत्र संबंधित, साधना संबंधित आपने कोई भी सिद्ध सामग्री लेनी है तो आप इसी चैनल के ऊपर माई प्रोडक्ट प्ले लिस्ट देख सकते हो। अच्छे से पहले वीडियो देखना, स्क्रीनशॉट लेना, व्हाट्सएप पे डालना, उसका जो जेन्युइन प्राइस आप दोगे मेरे को, जब प्राइस उसका आ जाएगा, पेमेंट हो जाएगी, तो उसके बाद वो सिद्ध करके आपको पाँच से दस दिन में आपके वो बोलते हैं ना घर पे भेज दी जाती है बाय पोस्ट के थ्रू, और आपको गाइड भी करा जाता है कैसे उसका प्रयोग करना। और उसके अलावा आप साधना सिद्धि के लिए मेरे साथ आप कंसल्ट कर सकते हो, और किसी की चौंकी बंधन है, किसी प्रकार का बंधन लगा घर में, कोई कला क्लेश कुछ भी है, मेरे से आप कार्य करवा सकते हो। लेकिन उसका जो बोलते हैं ना कि जो उसको जो उसमें भी खर्चा आएगा, जो तंत्र मंत्र वादा में जो भी लगी होगी, जो भी होगा भोग प्रसाद का, वो आपको देना पड़ेगा। बाकी की डिटेल मैंने मेंशन कर दी। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना, सारी डिटेल मैंने वहाँ पर मैंशन करी। अब मैं आता हूँ टॉपिक के ऊपर। गुरु गोरखनाथ जी का चिमटा कैसे गाढ़े धोने में, चिमटा सिद्धि विधि क्या है एवं चिमटे की शक्ति क्या है। देखो आपने, मैं आपको बता दूं, सर्वप्रथम मैं बताना चाहता हूं कि चिमटे की जो विधि है, चिमटे और धूना, ये वही लोग कर सकते हैं जो पहली बात की जो नाथ संपदा से दीक्षित हैं या गुरुमुखी हैं या लॉन्ग टाइम से एक लॉन्ग प्रोसेस में वो नाथों की सेवा कर रहे हैं, उनके लिए ये वीडियो कारगर सिद्ध होगा। नॉर्मल इंसान देख सकते हैं ये वीडियो, समझ सकते हैं, लेकिन समझने के बाद भी किसी जानकार के साथ रह के करोगे तो होगा। देखो धूना दो प्रकार का है। अगर तो धूना मंदिर में लग रहा, उसकी ऊंचाई, उसकी हाइट, उसमें जो धूना चिमटा जाना, उसकी जो लेंथ वगैरह वो अलग है। और जो घर पे आप चिमटा गाड़ते हो, घर पे आप धूना लगाते हो, छोटा चिमटा रखते हो, उसकी विधि बिल्कुल उसके ऑपोजिट है, और दोनों अलग अलग है। तो चिमटा आपने रखने से पहले, मैं आपको बताऊं, चिमटा आप धूने में लगाने से पहले सर्वप्रथम आप किसी भी, याद रखना गुरु गोरखनाथ महाराज जी का जब भी धूना लगाते हैं, जैसे होली आ रही है, दीपावली आ रही है, अभी दीपा जैसे कि होली अभी आने वाली है, दीपावली तो साल के एंडिंग में आएगी, तो <clears throat> आपने इनका चिमटा जो है उनके ऊपर क्या करना है, चिमटे को कैसे गाड़ना है। तो चिमटा आप ले सकते हो, लेकिन याद रखना सवा फुट से नीचे का चिमटा होना चाहिए, सवा फुट से ऊपर ही रखना, उससे नीचे का नहीं रखना। और जो बाकी नाथ संपदा के धूने में लगता है उसकी हाइट अलग होती है, उसकी विड्थ अलग होती है, वो बाद की बात है, वीडियो लॉन्ग चला जाएगा। तो आपने चिमटा ले लेना शुक्ल पक्ष, जैसे अभी होली है, होली तो चढ़नी है, वो तो शुक्ल तिथियाँ अभी होलियाँ चल ही रही हैं, होली आपसे चल ही रही है, तो आप होली उतर ही चुकी है, तो आप चिमटे को लेके किसी भी जेठे एतवार को, जैसे बोला जाता है सर्वप्रथम एक बार आता है चांदनी पक्ष में, संक्रांत के बाद जो भी पहले संडे लगेगा उसमें, जब आप कोई भी नॉर्मल अच्छा दिन ले सकते हो जो कि अच्छी तिथि हो एवं वो बोलते हैं ना कि पुष्प योग नक्षत्र हो, जिसको बोला जाता है कि चांदने पक्ष का चांदना पहर हो, उस पहर में आपने चिमटा ले लेना। चिमटे को आपने कच्ची लस्सी के साथ धोना, दूध उसमें आपने थोड़ा सा जल डाल लेना और थोड़ा सा गंगा जल डाल लेना और धोने की भभूत डालनी है उसमें, चार चीज़ें डाल के चिमटे को अच्छे से उसके साथ धो देना आपने। और चिमटा धोने के बाद आपने चिमटा धुने में गाड़ देना है। चिमटा गाड़ने के बाद आपको धूना वहाँ पे सवा महीना तपाना पड़ेगा। तपाना मीन्स कि उस चिमटे को आपने उखाड़ना नहीं है, एक बार गाड़ दिया निकालना नहीं है। चिमटे का मंत्र मैंने ऑलरेडी दिया हुआ, उस मंत्र का आप जप कर सकते हो इक्कीस बार। अब चिमटा वहाँ पे आपने गाड़ दिया, आपने नॉर्मल उसकी पूजा विधान जो अपनी रूटीन में करते हो, आप चाहे गुरु गोरखनाथ महाराज की नॉर्मल पूजा करते हो, पूजा में आप जप लगाई जाना। आपने जप लगाते के दौरान आपने क्या करना है, चिमटे के ऊपर आपने कच्ची लस्सी का छिट्टा दे जाना है, यानी कच्ची लस्सी आपने उसके ऊपर छिड़कते रहना है। चाहे आप वो संडे की संडे कर सकते हैं, जैसे सदगुरु महाजी गुरु गोरखनाथ जी का बार संडे होता है और गुरु पीरों का बार जो है वो गुरुवार है, यानी कि वीरवार है, तो आप उस दिन उसके ऊपर छट्टा दे सकते हो। चिमटे के नाम का आपने धूने में भोग लगाई जाना है। और ऑनेस्टली बोल रहा हूँ, जब वो चिमटा इकतालीस दिन बाद उसी चिमटे का प्रयोग करोगे, भूत पिशाच तो दूर की बात है, चिमटा किसी के सर पे भी रख गया तो डोली खेल जाएगी, डोली मीन की सवारी खेल जाएगी। सिद्ध चिमटा किसी के सर पे रखते ही सवारी आ जाएगी। अगर उसमें कोई गलत चीज़ हो और देवता हो तो देवता भी चिमटे से बुलाया जाएगा। तो आगे इस इस टॉपिक के ऊपर भी वीडियो डालेंगे। होपफुली मेरे द्वारा दी गई जानकारी स्पष्ट और अच्छी लगी हो तो मेरे सभी चैनल को सपोर्ट करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर।